हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं वेज फ्राई राइस। तो रेसिपी आप लोग पूरा देखिएगा, अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करिए। फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा शाम का बचा हुआ चावल है, तो इसको हम अभी फ्राई करेंगे ताकि बच्चे हमारे अच्छे से खा सकें। तो इसको कैसे हम चटपटा और दानेदार बनाएंगे, तो देखिए फ्रेंड्स पूरा वीडियो वॉच करिए। तो सबसे पहले हमने कढ़ाई को गरम कर लिया है और उसमें हमने डाल दिया है थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा देसी घी भी डाल देंगे। तो देखिए हमने दोनों चीज़ डाल दी है और जब ये अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे जीरा। जीरा हम इसमें डाल के पका लेंगे और उसके बाद कटे हुए प्याज भी हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने काट के रखे थे। इसके लिए हमने बहुत सारी सब्जियां भी ली हैं, तो हमने सब्जियां बहुत ज़्यादा नहीं ली हैं, जो हमारे पास अवेलेबल थी वही सब्जियां हमने ली हैं। तो हम इसमें हरा मिर्च भी डाल देंगे और प्याज डाल देंगे और इसको हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो देखिए हमने प्याज और हरी मिर्च जीरा अच्छे से डाल दिया है और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको भून लेंगे। जब ये हमारा प्याज अच्छे से भुन जाएगा तब हम इसमें कटी हुई सब्जियां डाल देंगे। तो सब्जियों में हमने ले लिया है मटर, शिमला मिर्च और गाजर। हमारे पास और कोई सब्जी इस टाइम थी नहीं, जो हमारे पास अवेलेबल थी हमने वही सब्जियां ली हैं। तो आपके पास अगर बीन्स, गोभी वगैरह हो तो आप डाल सकते हैं। जो सब्जियां आपके घर में हों वही आप डाल डाल दीजिए। तो हमारे पास बहुत ज़्यादा सब्जियां नहीं थी, जो थी हमने वो डाल दी हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। स्वादानुसार हमारा जो मसाला है हम उसको भी थोड़ा सा डाल देंगे। अगर आप मसाला स्किप करना चाहें तो स्किप भी कर सकती हैं, मसाला डालना ज़रूरी नहीं है, लेकिन हमने डाला है। और हम इसको अच्छे से चला देंगे। चलाने के बाद हम इस पर ढक्कन लगा देंगे। चार से पाँच मिनट के लिए हम इसको ढककर पका लेंगे फ्रेंड्स। पाँच मिनट के बाद हम ढक्कन को फिर से हटा लेंगे और सब्जी को चला देंगे। तो देखिए हमारी सब्जी पक चुकी है। ये सब्जी हमने बिल्कुल स्लो गैस पे रखी थी, हमने गैस का फ्लेम बहुत कम रखा था और हम जो हमारा चावल है उसको हमने फोड़ लिया था। तो ये देखिए हमने सारा चावल अलग अलग कर लिया था और हम इसको डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा हम गर्म पानी इसमें डालेंगे। ये हमने पानी गर्म करके रख लिया था, तो हमने ज़्यादा नहीं लिया है पानी, दो तीन चम्मच पानी हम इसमें डाल देंगे। पानी डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि हमारे चावल पूरी तरह से सब्ज़ी में मिल सकें और खाने में स्वादिष्ट लग सकें। इस तरह से हमारे चावल खिले खिले से बनेंगे। जब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे तभी हमारे चावल खिले खिले से सॉफ्ट दिखेंगे। दो मिनट तक हम इसको ढककर पकाएँगे। उसके बाद हम ढक्कन को उठाएँगे और अच्छे से चला देंगे। तो देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब ये चावल हमारे बिल्कुल भी नहीं लग रहे हैं कि ये शाम के बचे हुए चावल हैं। आजकल सर्दी का मौसम है, जो भी हमारा चावल बच जाता है बहुत टाइट हो जाता है। तो इस तरह अगर आप बनाएँगी तो चावल आपका बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि ये शाम का बचा हुआ चावल है। आप इसमें नींबू भी निचोड़ सकती हैं और अगर आपके पास धनिया है तो आप धनिया भी डाल दीजिए। इस चावल को आप ऐसे ही खा सकती हैं, ये बहुत टेस्टी लगता है। हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना। फिर मिलेंगे। Thank you.